हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं क्योंकि मटर का सीज़न आ गया है। तो आपके घर में कुछ सब्ज़ी ना हो या अगर आपका मन ना करे तो आप फटाफट से इसे बनाइए रोटी के साथ, चावल के साथ, हर किसी के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इस टेस्टी सब्ज़ी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने ले ली हैं एक कप मटर है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको बनानी हो। इसको एक जार में डाल देंगे, दो हरी मिर्च डाल दिए हैं, थोड़ी सी धनिया के पत्ते कट करके डाल देंगे और इनको ग्राइंड कर लेंगे। बिना पानी का ग्राइंड करेंगे, पानी नहीं डालेंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं बना है, थोड़ी सी दरबर है। तो इसको एक बर्तन में निकाल लिए हैं और अब इसमें कुछ डालेंगे मसाले। तो हमने यहाँ पे एक छोटी सी प्याज कट करके डाली, अगर आप खाते हैं या पसंद है तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे, थोड़ी हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। हरी मिर्च पहले डाले थे तो उसी हिसाब से मिर्च डालेंगे। यहाँ पर नमक डाल दिए हैं टेस्ट के हिसाब से और दो चम्मच यहाँ पर गेहूँ का आटा डाले हैं। आप चाहें तो चावल का आटा डालिए या दो चम्मच बेसन डाल सकते हैं, लेकिन हम गेहूँ के आटे से बना रहे हैं। तो उसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे सारे आटे को मटर के साथ और अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। सारे मिला के रख देंगे। तो रेस्ट वगैरह नहीं करानी है, साथ के साथ ही बनाएँगे। तो चलिए तैयार है। यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी रख दिया, कढ़ाई में आप किसी भी चीज़ में रख सकते हैं। हमने दूध वाली जाली रख दी है, आप होल वाली थाली भी रख सकते हैं। और उस पर हमने छोटे छोटे से जैसे पकौड़े बरियाँ बनाते हैं ना, वैसे डाल देंगे और सारे एक साथ में डाल देंगे। छोटा बड़ा आप बना सकते हैं, आप कोई और भी शेप दे सकते हैं। जैसे हम पकौड़े को फ्राई करते हैं वैसे छोटे छोटे पीस ले लिए हैं और सारे इस पर जालियों पर रख देंगे और इसे 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम होने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। जब तक ये स्टीम होती है तब तक हम इसके मसाले बना लेते हैं। एक कटोरी में हमने आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल दिए हैं और अच्छी तरह से मिला देंगे और इसमें तीन चार चम्मच पानी डाल के अच्छी तरह से घोल देंगे। आप इस मिश्रण को चाहें तो दही में भी घोल सकते हैं या आप सूखे डाल सकते हैं, लेकिन जब पानी में मिला लेते हैं तो इसकी टेस्ट और अच्छी हो जाती है। तो चलिए मसाला मिल चुकी इन्हें साइड में रखते हैं। यहाँ पर हमने ले लिए प्याज, लहसुन, हरी मिर्च और अदरक, इनको चॉप कर लिए हैं मोटा मोटा। मसाले भी तैयार हो गए, अब इनको देख लेते हैं। तो सारी तैयारी हो गई है, अब हम चलते हैं इसकी सब्ज़ी बनाने। तो देखिए बारह से तेरह मिनट हमने स्टीम किए थे, अच्छी तरह से पक चुकी है और फूल गई है। थोड़ी थोड़ी जगह थी ना, देखिए बिल्कुल कवर हो गई। अब इनको निकाल के बाहर रखेंगे ठंडी होने के लिए। यहाँ पर हम एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिए, आधा चम्मच जीरा डाल दिए और जो हम लहसुन, प्याज, मिर्च और अदरक को चॉप किए थे उनको डाल देंगे और तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि प्याज अच्छी तरह से भून जाए।
इसे चलाते हुए गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे, हाई नहीं करेंगे और अच्छी तरह से प्याज को भूनेंगे। तो देखिए यहाँ पर प्याज अच्छी तरह से भून चुकी है। अब जो हम मसाले मिला के रखे थे उनको इसमें डालेंगे। सूखे मसाले डालने से जल्दी जलने लगती है, जो थोड़ी सी पानी में घोल के डालते हैं तो अच्छी तरह से मसाले भून जाती है। तो सारे मसाले इनमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इन्हें भूनेंगे। मसाले को एक मिनट तक ही भूनेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे। और जिस मिक्सर में हम मटर को पीसे थे ना, उसी में हमने दो टमाटर को अच्छी तरह से पीस लिए थे। तो उन टमाटर को भी इसी में डाल देंगे और एक मिनट के लिए इन्हें भी अच्छी तरह से चला लेंगे। मसाले भूनेंगे अच्छी तरह से। जब मसाले अच्छी तरह से भूनते हैं तभी सब्ज़ी का टेस्ट अच्छी लगती है। तो इन्हें चलाते हुए नहीं भूनेंगे, इन्हें ढक देंगे क्योंकि छींटे पड़ रहे हैं। तो दो मिनट के लिए इन्हें ढक देंगे, गैस का फ्लेम मीडियम करके इन्हें भूनेंगे। दो मिनट हो गए, देखिए पानी अच्छी तरह से सूख गई है और जो तेल है वो अलग हो गए हैं, मसाले अच्छी तरह से भून गई है, लेकिन नीचे से लगी नहीं, आप बीच में चेक भी कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे तो जलने के डर नहीं रहेगी। तो इन्हें अच्छी तरह से एक मिनट के लिए अच्छी तरह से चला लेंगे ताकि मसाले नीचे लगे ना। और इसमें यहाँ पर हम डाल देंगे नमक। नमक मसालों में डालने से ना अच्छी तरह से मसाले अंदर जाके भूनती है और जल्दी से मसाले गलने लगते हैं। तो सब कुछ हमने पीस के डाले थे, चॉप किए थे, तो नमक को भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। और देखिए मसाले अच्छी तरह से बिल्कुल भून गए हैं, तेल भी अलग हो चुकी है। अब इनको हमने ज़्यादा नहीं भूननी है, यहाँ पर हम पहले थोड़ी सी पानी डालेंगे। आप ग्रेवी अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं, जितना आपको ग्रेवी पसंद हो। तो पहले इसमें हम थोड़ी सी पहले पानी डालेंगे और उसके बाद इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। उसके बाद जितनी हमें ग्रेवी चाहिए उससे बनाएँगे। ग्रेवी वाली सब्ज़ी थोड़ी अच्छी लगती है। तो पहले हम इसमें थोड़े पानी डालें। अब यहाँ पर हम दो गिलास पानी डालेंगे, जैसे छोटी गिलास हो या बड़ी, जैसे आप ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो देखिए हमने दो गिलास पानी इसमें डाल दी है और इन्हें अच्छी तरह से मिला लिए हैं। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी धनिया के पत्ते डाल देंगे और इन्हें ढक देंगे तीन से चार मिनट के लिए, ताकि अच्छी तरह से जो ग्रेवी है वो अच्छी तरह से पक जाए। तो दो से तीन मिनट के बाद देखिए हम आपको दिखा रहे हैं ग्रेवी बिल्कुल पानी अच्छी तरह से उबल गया, पक चुकी है। और जो हम मटर के बनाए थे बढ़िया, वो भी ठंडी हो गई अच्छी तरह से, हमने एक प्लेट में निकाल लिए हैं। तो वो सारी बढ़िया इसमें डाल देंगे और उसके बाद इनको चलाएंगे। बहुत हल्के हल्के हाथ से चलाएंगे क्योंकि गेहूं का आटा है और मटर है तो सॉफ्ट होते हैं, बहुत जल्दी टूटने लगते हैं। तो इसमें डाल के हल्के हाथ से हिलाएंगे, उसके बाद इनको ज़्यादा नहीं चलाएंगे, इन्हें ढक देंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि अच्छी तरह से बड़ियों के अंदर भी सारे नमक मिर्च तो डाले थे, लेकिन ग्रेवी भी थोड़ी जाके अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो ऊपर से थोड़ी सी धनिया के पत्ते डाल दिए हैं और इन्हें ढक देंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि अच्छी तरह से पके ग्रेवी बड़ियों के साथ।
तो तीन चार मिनट के बाद आपको दिखाते हैं, देखिए ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी हो गई है और जो बढ़िया थी वो भी अच्छी तरह से पक चुकी हैं और जितनी हमें ग्रेवी चाहिए उतनी ही है। तो अभी ग्रेवी तो ज़्यादा दिख रही है, लेकिन जब सब्ज़ियाँ ठंडी होती हैं तो और भी गाढ़ी हो जाएँगी। तो देखिए बिल्कुल पक चुकी है। अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इन्हें ढक देंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी फिर आपको दिखाएँगे। तो अब ढक देते हैं, गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। तो देखिए आधे पौने घंटे के बाद आपको दिखा रहे हैं, ठंडी हो गई है सब्ज़ियाँ और ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। देखिए बिल्कुल गाढ़ी हो गई है। अब यहाँ पर हम सर्व कर देते हैं। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ खाइए। वैसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी ज़्यादा तो चावल के साथ अच्छी लगती है, तो आपका जिसके साथ दिल करे वैसे खाइए। बहुत ही टेस्टी यमी है, मटर की रेसिपी है। आप एक बार ज़रूर बना के खाइए, बहुत ही घर में सबको आपके बहुत पसंद आएगी। तो हमने यहाँ चावल के साथ सर्व किए थे, सब्ज़ी बनाई थी तो उसके साथ हम चावल, सिंपल चावल बनाए थे। देखिए हमने चावल के साथ भी सर्व कर दिए हैं। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।